नमस्कार प्रियसातियों गंगाराम राशी रतन केंद्र में आपका हाड़िक स्वागत है मैं गंगाराम आज आपको पुखराज रतन के बारे में ऐसी बादे बताऊंगा जो अभी तक आम आदमी नहीं जानता बिना राशी बिना लगन बिना जनम पत्री का दिखाए भी चार परिस्थितियों में पुखराज आँख मूद कर पहन लेना चाहिए वह चार परिस्थिति कौन सी है जिन में पुखराज रतन का चैन करना व्यक्ति को तत्काल सभी प्रकार की समश्याओं से बाहर लाता है लाब और पहचान के बारे में बात होगी और आज मैं आपके लिए एक शांदार सा पुखराज लेकर के आया हूँ वह भी आपको वीडियो के लाश्ट में दिखाऊंगा लेकिन इसे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता दू जोतिस के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं के समधान के लिए अच्छी सरेणी के राशी रत्न खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर, मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रिन पर देखी रहे हैं तो चलिए साथियों विषय में आगे बढ़ते हैं दुर्गुनों के जीवन में आजाने पर यदि आपके अंदर या आपके किसी बालक के या सगे संबंधी के अंदर कोई दुर्गुन आ गया है किसी प्रकार की खराब आदत ने घर कर लिया है उसके दिमाग में बैड हैबिट्स का एक नेचर होता है कि वह व्यक्ती को पकड़ने के बाद में छोड़ती नहीं बैड हैबिट्स को व्यक्ती पकड़ता है लेकिन बाद में वह उसको नहीं छोड़ती तो यदि आपका कोई सहगसंबंदी, आपका कोई पुत्र या आप स्वयम किसी गंदी आदत की गिरफ्त में है, शराब पीना शुरू कर दिया, छुडाई से नहीं चूटती, भाँग पीनी शुरू कर दिया, छुडाई से नहीं चूटती और लाम तरहे के जो दुर्गुन हैं किसी भी प्रकार का दुर्गुन व्यक्ति के जीवन में आजाए उससे पूरा परिवार प्रेशान है पूरे परिवार के नाक में दम होके रखा है तो ऐसे व्यक्ति को शुद पुखराज धारण कराना चाहिए शुब मुरत में एक वर्स के अंदर आपको बड़ा फाइदा होता नजर आएगा चूंकि हमारी जोतिस में देव गुरु ब्रियस्पती धन के कारक हैं तो जिस व्यक्ति को धन संपत्ति प्राप्ति की इच्छा है साती सात में लगातार धन में हानी हो रही है कोई भी उपाय काम नहीं आ रहा तो शुद्ध पीला पुखराज बिना टूट फूट का बिना स्क्रेच बिना दाग दब्बेगा एक किलियर सा पीस आप धारन करेंगे तो निश्चित रूप से आपको बहुत बड़े स्तर पर लाब होता दिखाई पड़ेगा संतान सुक की प्राप्ति के लिए भी पुखराज रतन व्यक्ति को धारन करना चाहिए और यदि किन ही कारणों से आप पुखराज रतन धारन नहीं कर पा रहे हैं तो शुद्ध पुखराज खरीद करके घर में पूजा इस्थान में भगवान नाराहिन की मूर्ति के पास रखने से भी यह रत्न चमतकारिक रूप से लाब करता है। तो आज जो पुखराज में आपके लिए लेकर के आया हूँ, यह आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका वजन है पांच पॉइंट तिरासी करेट, पक्की रत्ती साड़े चाहे के आसपास, यह इसकी गवर्मेंट लेब भारत सरकार द्वारा प्रमानिक यह लेब आपके सामने स बीस हजार रुपे पर केरेट के भावों में खरीद सकते हैं, मैं काम ना करता हूँ, जानकार यह आपको अच्छी लगी होगी, यह आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक करे, सेयर करे, और चैनल को करे, सब्सक्राइब मिलते रहेंगे, ऐसे ही रतनों के साथ भविश्य में भी, तब तक के लिए नमस्टाइब